हेलो साथियों, मैं आप सब लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पे हार्दिक अभिनंदन करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग थंबनेल के माध्यम से देख पा रहे हैं, आज के इस वीडियो में कंप्लीट हम लोग बात करने वाले हैं 68th bpsc exam के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, हम लोग देखने वाले हैं कि 68th bpsc का एग्ज़ाम कौन-कौन अभ्यर्थी दे सकता है, इस एग्ज़ाम को देने के लिए क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए, आपका एज कितना होना चाहिए, आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस कितनी होनी चाहिए, आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, क्या ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर वाले बच्चे इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं। इसके अलावा और भी कई सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो में अच्छे से समझने वाले हैं। तो अगर आप bpsc का एग्ज़ाम इस वर्ष देना चाहते हैं या अगले वर्ष bpsc का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत, अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको सारी बातें अच्छी तरीके से समझ में आ सके। क्योंकि बहुत सारे बच्चों को इन रूल्स के बारे में जानकारी नहीं होती, वो अपना फॉर्म तो फिल कर देते हैं, लेकिन अगर सारे क्राइटेरिया को अगर आप फॉलो नहीं करते हैं, सारे रूल्स को अगर आप फॉलो नहीं करते हैं तो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा और आपका किया कराया मेहनत बेकार चला जाएगा। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे, मैं आपको सारी जानकारी अपने तरफ से पूरे विस्तार से बताने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले बात कर ले friends BPSC 68 bpsc exam के बारे में। तो इसका नोटिफिकेशन जल्द ही आने वाला है, ऐसा विशेषज्ञों का मानना है कि जैसे ही सिक्सटी सेवन bpsc का प्रीलिम्स कंप्लीट होगा उसके बाद जो है आपके इसका नोटिफिकेशन पब्लिश कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसके एज क्राइटेरिया के बारे में। यहाँ पर मैंने यहाँ पर इसके कैटेगरीज और इसके मिनिमम, मिनिमम और मैक्सिमम एज के बारे में अच्छे से विस्तार से बताया है। तो यहाँ पर देख लीजिए, जनरल और मेल, जनरल मेल कैंडिडेट के लिए जो मिनिमम एज जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए 20 वर्ष या 21 वर्ष। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि bpsc के कुछ एग्जाम्स को देने के लिए आपकी मिनिमम एज 20 वर्ष होनी चाहिए और कुछ एग्जाम को देने के लिए आपकी मिनिमम एज जो है 21 वर्ष होनी चाहिए। जैसे अगर आप अपने bpsc के एग्ज़ाम को अगर आप देना चाहते हैं और उसमें अगर आपने प्रेफरेंस दिया है डीएसपी या डीएसपी के पद के लिए आप जो है मतलब आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं या अपना प्रेफरेंस देते हैं तो आप 20 वर्ष की आयु में ही, अगर आपका 20 वर्ष ही है तब भी जो है आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करके डीएसपी बन सकते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे पद ऐसे होते हैं जिसमें मिनिमम एज जो है 21 होता है, तो आप एक दिमाग में मोटा मोटी समझ लें कि आपका सभी कैटेगरीज के लिए जो मिनिमम एज वर्ष है वो क्या है, 20 वर्ष से लेकर के 21 वर्ष। 20 वर्ष में सिर्फ कुछ ही एग्जाम्स आप मतलब अगर क्रैक करते हैं तो आपको जॉब मिलेगा, लेकिन 21 वर्ष में आप मैक्सिमम एग्जाम को जो है क्रैक करके जॉब ले सकते हैं। अब यहाँ हम लोग अपर एज के बारे में समझेंगे सभी कैटेगरीज के बारे में विस्तार से। तो जनरल मेल कैंडिडेट की अगर बात की जाए तो उसके लिए अपर एज लिमिट 37 ईयर्स रखा गया है। जनरल फीमेल कैंडिडेट के लिए रखा गया है 40 ईयर्स यानी 40 वर्ष। यहाँ पर जनरल जो फीमेल यानी महिला जो अभ्यर्थी उनके लिए 40 वर्ष उम्र रखा गया है। वहीं अगर बात कर ले बीसी और ओबीसी के मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों के लिए 40 वर्ष ही आयु तय की गई है, यानी इससे अगर आप ज़्यादा हो जाएंगे तो आपका जो है आप bpsc exam को नहीं दे सकते हैं या आप इस एग्जाम में नहीं बैठ सकते हैं। उसके बाद एससी और एसटी, एसटी के मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो उनको 42 वर्षों तक इस एग्जाम को देने की छूट होती है। उसके बाद पीडब्ल्यूडी।
पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की बात कर ले या किसी भी प्रकार से ये ए, मतलब दिव्यांग है तो उनको जो है 47 ईयर्स यानी सैंतालीस वर्षों तक जो है वो bpsc के एग्जाम को दे सकते हैं। तो ये था आपके सामने पूरा एज क्राइटेरिया कि कौन कौन इस एग्जाम को दे सकता है, कितनी आयु तक दे सकता है। आप लोग यहाँ से देख करके इसको नोट कर सकते हैं। उसके बाद बात कर ले एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो इसी में सबसे ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो अच्छे तरीके से समझ लें कि अगर आपके पास कोई भी ग्रेजुएट डिग्री या उसके सम, समकक्ष कोई भी डिग्री है तो आप bpsc के 68 bpsc के सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन को आप दे सकने में सक्षम होंगे। यहाँ समझ लें हम लोग सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर देख लीजिए कोई भी ग्रेजुएट डिग्री, चाहे आपने बीए कर रखा हो या आपने बीएससी कर रखा हो या आपने इसी तरीके का कोई भी अपना ग्रेजुएट कोर्स कंप्लीट कर रखा हो, तो आप क्या कर सकते हैं, bpsc के एग्जाम को देने के लिए आप एलिजिबल होंगे। उसके बाद अगर बात कर ले अगला जो बहुत सारे बच्चों के मन में ये डाउट रहता है कि सर मैं फाइनल ईयर में हूँ, क्या मैं bpsc का एग्ज़ाम दे सकता हूँ, सर मैं मेरा एग्ज़ाम हो चुका है बट मेरा रिजल्ट नहीं आया है, क्या मैं bpsc का एग्ज़ाम दे सकता हूं? तो फ्रेंड्स इस बात को अच्छे से समझ लें कि bpsc भी अपने फाइनल नोटिफिकेशन में, ये जब इसका नोटिफिकेशन आता है तो अपने बातों को लिखती है कि अगर आपने एग्ज़ाम दे रखा है और आपके जो फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है उसके पहले आपका रिजल्ट जारी हो जाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए कि 68 bpsc का नोटिफिकेशन अगर इन फ्यूचर आए, मान लीजिए उसका कोई डेट, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल अगर पच्चीस अक्टूबर मान लीजिए उसका जो है ये है लास्ट फॉर्म फिलिंग का डेट है, तो उसके पहले पहले आपका ग्रेजुएशन का चारों ईयर चारों वर्ष कंप्लीट होना चाहिए, साथ ही साथ आपका एग्जाम भी हो चुका होना चाहिए और आपका जो है रिजल्ट भी आ चुका होना चाहिए। तो यहाँ से अच्छे तरीके से समझ लें, फाइनल ईयर वाले बच्चे bpsc का एग्जाम नहीं दे सकते हैं, अच्छे से समझ लें। उसके बाद अगला जो सवाल बच्चों के मन में आता है कि सर ओपन स्कूलिंग वाले क्या bpsc का एग्जाम दे सकते हैं, तो इससे कोई दुविधा नहीं है। अगर आपने ओपन स्कूलिंग से भी अपने ग्रेजुएशन के कोर्स को कंप्लीट कर रखा है तो भी आप इस एग्जाम को देने में एलिजिबल हैं या देने में सक्षम है या आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। उसके बाद बहुत सारे बच्चों ये भी पूछते हैं कि सर हमने बिहार के बाहर के यूनिवर्सिटी से अपना ए, अपने एजुकेशन को पूरा किया है तो क्या मैं इस एग्जाम को दे सकता हूं? तो फ्रेंड्स बिहार के बाहर से या विदेश से कहीं से भी अगर आपने पढ़ाई की है तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं, इसमें किसी भी प्रकार की कोई दुविधा नहीं है, आप इस एग्जाम को देने के लिए एलिजिबल हैं। उसके बाद देखिए अब बहुत सारे बच्चों को बच्चों का ये सवाल होता है कि सर क्या बिहार के बाहर के लोग इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं? तो जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप बिहार के हैं तो इस एग्ज़ाम को दे ही सकते हैं, या अगर आप बिहार के बाहर के कोई भी अभ्यर्थी हैं तो आप किसी भी स्टेट से bpsc का एग्ज़ाम दे सकते हैं, उसमें किसी भी प्रकार की कोई दुविधा नहीं है। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा टेक्निकल टर्म आ जाता है कि अगर आप बिहार के अभ्यर्थी हैं तो अगर आपको रिजर्वेशन मिलने वाला होगा तो मिलेगा, लेकिन अगर आप बिहार के बाहर के कोई भी अभ्यर्थी हैं, चाहे आप ओबीसी कैटेगरी के हों, चाहे किसी भी कैटेगरी के हों, या मान लीजिए जिसको रिजर्वेशन मिलता है एससी एसटी कैटेगरी को हो, लेकिन अगर आप बिहार से अप्लाई कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल यूपी से अप्लाई कर रहे हैं या दूसरे स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। अच्छे से समझ लें, आपको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। रिजर्वेशन का लाभ लेने के लिए आपको बिहार का डोमिसाइल देना पड़ता है अपने नोटिफिकेशन, अपने फॉर्म फिलिंग के समय। तो यहाँ पर अच्छे से समझ लें। तो आप लोग बिहार के बाहर के हैं तब भी आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। उसके बाद सबसे ज़्यादा जो कंफ्यूज करता है वो है फिजिकल फिटनेस वाला वाला एरिया। तो इसको हम लोग विस्तार से समझने वाले हैं कि फिजिकल फिटनेस जो है कितनी होनी चाहिए bpsc exam देने के लिए। तो सबसे पहले समझ लें फ्रेंड्स, सारे पोस्ट के लिए bpsc के सारे पोस्ट के ए, सारे पोस्ट के लिए bpsc के जो है आपके आप कह सकते हैं कि फिजिकल फिटनेस की आवश्यकता नहीं होती है। अगर आप पुलिस डिपार्टमेंट में फॉर एग्जांपल अगर आप डीएसपी बनना चाहते हैं या उसकी उसी के तरह का कोई भी पुलिस डिपार्टमेंट में आप जॉब करना चाहते हैं bpsc के थ्रू एग्जाम दे करके, तो आपकी जो है यहाँ पर आप ही पर फिजिकल फिटनेस अप्लीकेबल होगा। और भी जो अन्य पद होते हैं उस पर फिजिकल फिटनेस अप्लीकेबल नहीं होते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, मैंने कास्ट को इधर वर्गीकृत कर रखा है, उसके बाद यहाँ पर हाइट है और यहाँ पर चेस्ट है। हम लोग एक एक करके समझने वाले हैं। तो S C S T candidate की अगर हाइट की बात की जाए तो पाँच फीट तीन इंच आपका हाइट होना चाहिए। आप अगर ए, मेल कैंडिडेट है, यहाँ पर जो यहाँ पर मेल कैंडिडेट की बात की बात की जा रही है। उसके बाद उनका चेस्ट जो है थर्टी वन इंचेस होनी चाहिए। उसके बाद जनरल कैटेगरी के लिए मेल कैंडिडेट के लिए पाँच पाँच दशमलव पाँच इंच होना चाहिए, यानी पाँच फीट पाँच इंच आपका जो है हाइट होना चाहिए जनरल कैटेगरी के मेल के लिए, और आपका जो चेस्ट होना चाहिए वो थर्टी टू इंचेस होना चाहिए। उसके बाद वुमेन कैंडिडेट चाहे वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एस सी से हो, एस टी से हो, जनरल कैंडिडेट से हो, ई बी सी हो, किसी भी कैटेगरी से हो, तो उनकी हाइट जो है पाँच दशमलव दो फीट होनी चाहिए और उन पर जो है चेस्ट वाला सेक्शन अप्लीकेबल नहीं होता है। तो फ्रेंड्स ये पूरा विस्तार से मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश की, जहां मैंने एज बता दिया, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बता दिया, डोमिसाइल बता दिया, फिजिकल फिटनेस बता दिया। तो ये सारी चीज़ें अगर आप bpsc के एग्जाम को देना चाहते हैं तो अगर आपके अंदर इतनी सारी योग्यता है तभी जाकर के आप फॉर्म फिल करें, अन्यथा आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और अपने उन सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें जो कि bpsc का एग्जाम दे रहे हैं या भविष्य में देना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आपको सारी जानकारी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। God bless you all.